हेलो दोस्तों आपका Free MP Study Channel में स्वागत है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो आपका कक्षा आठमी का अब्रास टेस्ट पेपर है सब्ताय चेका ठीक है इसका सॉल्यूशन आपको इस वीडियो मिलने वाला है तो अंदर तक जरूर बने रहिए इस वीडियो में हम हिंदी और गड़त का सॉल्यूशन देखने वाले हैं इसके अगली वीडियो में हम बिग्यान और समझ बिग्यान का सॉल्यूशन लेकर आएंगे जिसकी लिंक आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी ठीक है तो आईए हम सुनू करते हैं यहां से हमारे के कुछ नर्देश दिया गए उनके लिए पहले देख लेंगे ठीक है इसके बाद में यहां पर हमारा प्रशन भाग जो है एक सुरू होता है जो कि यह हिंदी विसाय का ठीक है यहां पर आपके लिए नर्देश में दिया गया है कि निमलिकत अनुचित को पढ़ कर ठीक है नीचे लिए के प्रशन भीकलबों में सही भीकलब चुनकर लिखना है और ताली का में नीचे भालना है ठीक है तो पहले बाले का अपका C हो जाएगा उत्तर यहां पर C में क्या लिखा होगा बेच्चे मित्र बनाते हैं ठीक है इसके बाद दूसरा प्रशन है दूसरे प्रशन में पूछा गया है सलमा किस काम में अच्छी है तो यहां पर आपका दूसरे नंबर का हो जाएगा ए ठीक है प्रशन प्रशन आपका दिया है अनुछित के अनुछार स्याम को पुस्त का लाए कि पुस्त का पढ़ने में क्या लाग होगा तो यहां पर तीसरे नंबर का उत्तर हो जाएगा वो आपका C number का option में लिखा हुगा है पेड़ों पर नाम की पट्टी का लगाई ठीक है यह आपका C number का उत्तर हो जाएगा इसके बाद है प्रस्ने 5 प्रस्ने 5 में है औस दिये पौधों का सबसे उचित उपयोग क्या है तो यहाँ पर देखी पूछा गया है जो कि निर्देश के अनुसर दिया गया ठीक है तो यहाँ पर है पाणियों के बारे में दी गई तारिका को प्रस्न पढ़कर नीचे दिये गए बिकल्पों में से सही बिकल्प जून कर सही उत्तर तारिक अब लिखिए जैसे कि यहाँ बर देखी आप देख पा रहे होंगे यहाँ आपका निर्देश दिया गया ठीक है और इसके नीचे जो है यह तालिका दी गई है तो इसके लिए आपको पढ़कर नीचे दिये गए जो तने बिकल्प है उनके उत्तर आपको नीचे दी गई तालिका म भरना देखे सबसे नीचे आपके लिए तालिका मिलती है बरी बनी हुई इसमें आपके लिए आंसर लिखने होते ठीक है जैसे पहले का अगर हमारा ए होता है ठीक है तो यह भरते हैं जैसे इसमें C है तो C भर देंगे ठीक है इसी परकार से दूसरे का आपका क्या है यह है तो यह भर देंगे तो यहाँ पर हम देख चुके है ठीक है हिंदी का पांच में कोशन हो गया था यहाँ पर आप दूसरा नर्देश देखने वाली है देखिए प्रशन क्रमांग 6 है प्रशन क्रमांग 6 में आपका पूछा गया है कि बजन के आधर परताली काम दिये गए प्राणियों ठीक है का सही घटा क्रम क्या है तो यहाँ पर आपके नीचे 4 विकल्ब दिये गए है जिसमें आपके छट में नमबर का हो जाए कौन सा उत्तर C नमबर का ठीक है तो यह हो जागा आपका C नमबर का जिसमें लिखा हो गया हाथी ठीक है साथ का हो जाएगा आपका भी इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर प्रस्न है प्रस्न क्रमां काट दिया गया है कि तालिका के अनुचार बजन की द्रस्टी से सबसे अधिक और सबसे कम भारी प्राणी कौन है ठीक है तो यहाँ पर आपको पहले बो जो आपकी तालिका थी उसको समझ करके यहाँ पर अपतर देने होंगे ठीक है तो इसके पहले आप उसे पढ़ ले तो यहाँ पर प्रस्न क्रमां काट है जिसमें आपका C नमबर में जो लिखा होगा है नीली फिल और मंगर मच हो जाएगा ठीक है जल प्राणी तो यहाँ पर इसके बार में हो जाएगा जल जर प्राणी होती है यह उसके बाद प्रस्न क्रमां का आपका दस आता है प्रस्न दस में पूछा गया है निमने लिखित सब्दों में कौन सा सब्द हिंदी मासा से है या हिं है अब इसके बाद में आपका भाग दो वाता है जिसमें दिया गया गाधि तोiva30 के सबागर उनको मतलब जो दिया गया है उनके आंचर सही लगाने वाले थी देखिए आप पहला प्रस्म दिया गया है इसके लिए आप यह इहांपर इस इस्क्रीन पर पेकल दिए गया है ठीक है तो पेहले नम्मर ओजाएगा भी 45 किलोंपेटर ठीक है तो यहाँ पर आपकी लिए कहले लगा लिए आपका बी नम्मर का उत्तर यह पहले वाली का था इसके बाद प्लस ने दूसरे आता है दिया है राणि को कक्षा साथवी की परिश्या में 96 परसेंट मतलब 96 परती सता अंक पराप्त हुए यदि सभी बिसेंगों के पत्रों के कुल अंकों का यूग साड़े 700 है ठीक है तो राड़ी कुल निम्लों के तो ऐसे कौन कुल कितने अंक पराप्त हुए तो यहाँ पर आपके पुना है चार परसेंट में पर निम्लों के चित्र के चायां के तबाग के संगत भिन्न को प्रती सत में कैसे लखेंगे तो यहाँ पर आपके जितने लिए गाए कितने बारा कार खाने दिये गाए जिसमें यहाँ पर आपके नो अंकित किये गाए है तो यहाँ पर आपके लिए उसका शायं के रभाग का प्रती सत निकालना है तो प्रस्न चार में जो आपका यह नंबर का उप्सन है वो साही हो जागा ठीक है तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं प्रस्न पांच की ओर तो यहाँ प पर देखिए एक खंड जो है बर्ग 70 मिंटर के बराबर है तो कितने इसमें complete किये गए है एक दो तीन चार पाँच और यहां पर दो और दो जोड़कार यहां से complete किये गए है तो इस पर गार्जी पूरे आठ होते हैं ठीक है फिर आगे बढ़ते हो देख रहा है हमारा प्रश उत्री का शेत्रफल जादा है आकरती एक के शेत्रफल से ठीक है या फिर आकरती एक का शेत्रफल जादा है आकरती दो के शेत्रफल से या फिर आकरती एक का एक वा आकरती दो के शेत्रफल लागवग बराबर है फिर चौथा आपका उप्सन दिया है दोनों आकरतियों को उनके शेत्रफ़ के तुल्ना नहीं की जा सकती है तो happens फ्रस्यक्री करमा क्षे है जिसका आपका उत्तर हो जागा C तो आकृती एक जो है वह आकृती दो मतलब दोनों के जो शेत्रफ़ है वो बराबर है ठीक है यहाँ पर आप काउंट करेंगे तो दोनों के शित्मल बराबर आ जाती है इसके बाद है प्रसन आपका साथ है जिसमें दिया है टीना और मीना आपने घर के आंगन मैं खेले के लिए चौक से निमनाक्रतियों के अनुशार पर इसी में बनाती है तो दिये गए कतनों मैंसे कौन सा गतन सत्य है ठीक है तो यहाँ पर देखिए आपके लिए ये प्रसन था और यहाँ पर नीशे दो जो क्या है आपकी तालीका मना गई थी तो इसके हिसाब से आपको नीशे दिये गए बेकल्ब जो है ये रहे आपके बेकल्ब इनको पढ़कर उत्तर देना था तो यहाँ पर आपकी प्रसन साथ का जो उत्तर हो जागा यह नम्मर का जिसमें दिया है टीना के पास खेले के लिए जाना जगा है ठीक है तो यहाँ पर आपको परीशी मा कर्मिशर बताना है किसके पास जाना जगा है इसके बाद आगे बढ़ते है तो प्रसन क्रमा काटा आता है जिसमें प्रसन दिया गया है आपका कि चित्रा नुशार आकरती एक में एक बरग कम करके आकरती दो का निर्मान किया गया है तब इसके संबंद में निमने में से क्या सत्य है ठीक है तो यहाँ पर देखिए क्या सत्य है यहाँ पर आपके चार बिकल्ब दिये गा है इनमें से कोई एक सत्य है ठीक है तो जो आपने का प्रस्ण आठ है उसमे चार विकल्ब दिये गए है जिसका चौथा विकल्ब आपका सई होगा डी नम्मर का ठीक है तो उसमें क्या दिया है कि आकरती दो का चेत्रपल कम पर अंतुप परिमाब बराबर है आकरती एक से ठीक है तो यहाँ पर आपके लिए सत्तिक अतना प्रस्न यह रहे हैं आपके नीचे बिकल्ब ठीक है और आकरती को देखकर बताना है तो यहाँ पर चार बिकल्ब हैं प्रस्न नों का जो होगा पहले वाला बिकल्ब आपका सभी होता है जिसमें दिया है पति आ का छेत्रपल ज़्यादा है पति बास Même यहाँ पर आपक towel देना था तो यहाँ की 10 में का उत्तर हो जाएगा डी नमर का जिसमें दिया आपका 25 ठीक है यह माद देख हो जाएगा तो इस पेकार से इस वीडियो में आपने कख्छा 8 मी के अभ्यास टेस्ट जो आपका 6 था ठीक है 176 का उसका हल आपने देखा जिसमें हिंदी विसाय और गड़त विसाय का थेunda की पूर्च पर आपका टका जिसमें के अभ्यास पूह जाएगागा देखा पीस पहर शोग्टेश बड़त आपका जापने प्रस्ट आपका जाएगा टीक्क्ट जाएगागा विस अग्टश पूह